Good morning dear students. आज हम phylum-Arthropoda के अंदर phylum-Arthropoda का जो क्लासिफिकेशन है वो पढ़ेंगे। लेकिन क्लासिफिकेशन से पहले हम कुछ इसके और फीचर जो हैं वो पढ़ेंगे, उसके बाद जो हम क्लासिफिकेशन को पढ़ेंगे। डेवलपमेंट तक हमने पढ़ लिया था, ठीक है। और डेवलपमेंट के बाद आर्थ्रोपोड जो हैं वो एक और फीचर होता है जिसको हम बोलते हैं पेरेंटल केयर, ठीक है। कुछ आर्थ्रोपोड जो हैं पेरेंटल केयर भी शो करते हैं, अपने एग्स और जो यंग वंस हैं उनको प्रोटेक्शन देते हैं, उनको फीड प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ये फीचर भी आर्थ्रोपोड के अंदर देखने को मिलता है। पेरेंटल केयर से मतलब है जब पेरेंट जो हैं वो यंग वंस को उनके एबल होने तक, जब तक वो खुद से खाना ना खाने लग जाएं तब तक ये उनको फूड प्रोवाइड करते हैं और उनको एनिमीज से प्रोटेक्शन भी देते हैं, ठीक है। तो पेरेंटल केयर आर्थ्रोपोड में देखने को मिलती है। अब तक ये किसी और फाइलम में नहीं मिला था। It is often seen in arthropods, ठीक है। आर्थ्रोपोड्स के अंदर भी ये, आर्थ्रोपोड के अंदर ये पेरेंटल केयर देखने को मिलती है, ठीक है, ठीक है। तो पेरेंट, पेरेंटल केयर आर्थ्रोपोड्स में देखने को मिलती है। अ, इसके बाद नेक्स्ट जो इनका फीचर्स है उसमें हम रीजनरेशन एंड पार्थेनोजेनेसिस, पार्थेनोजेनेसिस, ठीक है, ये दोनों फीचर और देखते हैं। तो रीजनरेशन तो काफ़ी पुअर होता है इनमें, रीजनरेशन की पावर काफ़ी वीक होती है, ठीक है, वेरी पुअर। ऐसा नहीं है कि किसी बॉडी पार्ट से कोई नया ऑर्गेनिज्म बन जाए, हाँ थोड़ा बहुत अगर कोई वाउंड होता है, घाव होता है तो वो ठीक हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। और दूसरे फाइलम में जैसे प्लेटिहेलमिन्थ में था, जैसे प्लेनेरिया, उसके जितने टुकड़े, तीन टुकड़े कर दें तो तीन नए प्लेनेरिया बन जाएंगे, रीजनरेट कर लेंगे। इस तरह की रीजनरेशन की पावर इनके अंदर नहीं है, बहुत कम रीजनरेशन है, सिर्फ रिपेयरेटिव रीजनरेशन। डैमेज पार्ट को रिपेयर तो किया जा सकता है लेकिन उसे कोई नया ऑर्गेनिज्म नहीं बनाया जा सकता है यहाँ। तो दूसरा रीजनरेशन पुअर है, लेकिन उसके अलावा एक प्रॉपर्टी और देखने को मिलती है इनमें, और वो है ऑटोटोमी। ऑटोटोमी का मतलब होता है जब अपने खुद के पार्ट को ही कट कर दिया जाए। जैसे लिजार्ड हमने देखी है, लिजार्ड को जब कोई एनिमी उसका पीछा करता है या हम कभी उसे, अम, उसके, उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं तो वो अपनी टेल को कट कर देती है खुद से, उसको हम बोलते हैं ऑटोटोमी। लेकिन यहाँ पर टेल वगैरह तो नहीं है, कट कर नहीं कट होती है, लेकिन लिम्स जो हैं उसमें ऑटोटोमी कई बार देखने को मिलती है। Autotomy of limbs is, uh, known in some arthropod, known in some arthropod. जैसे स्पाइडर है, स्पाइडर में देखने को मिलता है ये ऑटोटोमी ऑफ लिम्स जो है स्पाइडर में देखने को मिलती है। और इसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी आप समझ गए होंगे, ऑटोटोमी, जिसमें खुद के पार्ट को, खुद के बॉडी ऑर्गन को खुद ही ऑर्गेनिज्म जो, अ, जो है वो कट कर दे, उसको हम ऑटोटोमी बोलते हैं। तो आर-, आर्थ्रोपोड जो है उनमें ऑटोटोमी ऑफ लिम्स, ये लिम्स को जब कोई एनिमी या उनको कोई पकड़ने की कोशिश करता है तो अपनी लिम्स को अचानक छोड़ के भाग जाता है, ताकि दूसरा एनिमी जो है वो उससे मिसगाइड हो जाता है और उससे दूर चला जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट जो है फीचर पार्थेनोजेनेसिस। पार्थेनोजेनेसिस आर्थ्रोपोड में मिलता है, ठीक है। और पार्थेनोजेनेसिस का मतलब होता है कि development of egg directly into young ones without fertilization. Parthenogenesis एक वो प्रोसेस है जिसके अंदर एग की डेवलपमेंट होती है यंग वंस में बगैर फर्टिलाइजेशन के, ठीक है। The development of eggs directly into young ones, ठीक है। यंग वंस जो हैं उन स-, अ, वो डायरेक्टली एग से बन जाते हैं बगैर फर्टिलाइजेशन के, विदाउट फर्टिलाइजेशन, ठीक है। बगैर फर्टिलाइजेशन के यंग वंस का डायरेक्टली एग से बन जाना, उस, उस फिनोमिना को, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। और पार्थेनोजेनेसिस जो है वो कई, अ, आर्थ्रोपोड हैं जिनमें देखने, देखने को मिलती है, जैसे हनी बीज हैं, ठीक है, इनमें भी, इनमें पार्थेनोजेनेसिस होती है, ठीक है। और वो और भी दूसरे आर्थ्रोपॉड्स हैं, ठीक है, जिनमें ये पार्थेनोजेनेसिस होती है, ठीक है। तो कॉमन एग्जांपल है हनी बी जिसमें पार्थेनोजेनेसिस होती है। ड्रोन्स जो बनते हैं वो पार्थेनोजेनेसिस से ही बनते हैं, ठीक है, ठीक है। तो पार्थेनोजेनेसिस हो गया है जिसमें बगैर फर्टिलाइजेशन के एग से डायरेक्टली नया ऑर्गेनिज्म बन जाता है और हनी बीज जो है उनके अंदर ऐसा मिलता है। पार्थेनोजेनेसिस होती है हनी बीज में जो ड्रोन होंगे, हनी बी की जब कास्टिंग देखेंगे हम कि कोई किस किस टाइप के उसमें बीज हैं, तो उसमें वर्कर हैं, ड्रोन्स हैं, क्वीन है, इस तरह से कई दो तीन टाइप के हनी बी मिलेंगे उसमें जिनका काम अपना अलग अलग होता है। तो उसमें जो ड्रोन्स होंगे वो पार्थेनोजेनेसिस से बनेंगे, ठीक है। और भी बहुत सारे हैं जिनके अंदर ऐसा देखने को मिलता है, आंट्स हैं उनमें भी पार्थेनोजेनेसिस होती है, ठीक है, टर्माइट जिनमें भी पार्थेनोजेनेसिस होती है, तो और भी कई हैं जिनमें पार्थेनोजेनेसिस मिलती है। इसके बाद पार्थेनोजेनेसिस के बाद हम इनके एग्जाम्पल देखते हैं कि कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं आर्थ्रोपोड्स के अंदर। एग्जाम्पल्स, तो एग्जाम्पल्स में हम बात करें तो सबसे पहले देखते हैं economically important insect. Important insect वो कौन से इंसेक्ट हैं जिनसे हम इकोनॉमिक बेनिफिट लेते हैं, ठीक है। तो उसमें जैसे एपिस, ठीक है, एपिस मतलब हनी बी, एपिस मेलीफेरा या एपिस इंडिका, ये इसकी स्पीसीज हैं, ठीक है। एपिस की, जिसको हम क्या बोल, एपिस को क्या बोलते हैं हम, हनी बी। ये जीनस है, स्पीसीज कई होती हैं, ठीक है। तो हनी बी से हमें हनी मिलता है, ठीक है। ऐसा ही एक दूसरा इंसेक्ट है जैसे बॉम्बिक्स, इस बॉम्बिक्स से हमें क्या मिलता है, सिल्क वॉर्म है, सिल्क मिलता है इससे हमें, ठीक है। हनी बी से हनी मिलता है और उससे जो कॉम्ब होता है उससे भी कई दूसरे और प्रोडक्ट जो बनाए जाते हैं। और बॉम्बिक्स जो सिल्क वॉर्म है उससे हमें सिल्क मिलता है। ऐसे ही है लेसिफर, लैक्सीफर, और ये लैक्सीफर से क्या मिलता है, लाख मिलता है, ठीक है, लैक मिलता है, लैक इंसेक्ट, लाख मिलता है इससे। इससे कई तरह के आ, जैसे चूड़े वगैरह जो बनाते हैं, बैंगल्स जो बनाई जाती हैं, उनमें भी इनका यूज होता है। और भी कई दूसरी जगह इस लाख का इंसेक्ट होता है। ठीक है, आ, इसके बाद में और हैं जैसे वेक्टर। वेक्टर इंसेक्ट कौन से हैं? वो इंसेक्ट हैं, वेक्टर इंसेक्ट वो वो इंसेक्ट्स हैं, वो आर्थ्रोपोड्स हैं जो डिजीज़ को ट्रांसमिट करने में हेल्प करते हैं, एज ए होस्ट ये काम करते हैं। तो उसमें जैसे एग्जांपल है Anopheles, Culex and Aedes and Aedes mosquito. ठीक है, ये सभी इंसेक्ट हैं, सॉरी ये सभी मॉस्किटो में आते हैं। एनोफिलीज मॉस्किटो है, क्यूलेक्स मॉस्किटो है और एडीज़ मॉस्किटो, ये तीनों मॉस्किटो हैं। और मॉस्किटो भी जो ट्रांसमिट करता है डिजीज़, वो फीमेल जो मॉस्किटो है वही ट्रांसमिट करती है। तो इसमें female Anopheles, female Culex, female Aedes जो है वो ट्रांसमिट करते हैं डिजीज़ को। ठीक है, और इसके अलावा जैसे और हैं ग्रीगेरियस पेस्ट, ग्रीगेरियस पेस्ट या ग्रीगेरियस जो आर्थ्रोपोड है वो कौन सा है? लोकस्टा, नाम पहले भी आया था, आपने सुना होगा, लोकस्टा या लोकस्ट। ठीक है, लोकस्ट ये ग्रिगेरियस पेट्स है, ग्रुप बना के रहता है लेकिन एक दूसरे की हेल्प नहीं करता है। और एक और आर्थ्रोपोड है लिविंग फॉसिल। ठीक है, लिविंग फॉसिल में लिमुलस, ये एग्जाम्पल है लिमुलस। ठीक है, और लिमुलस को क्या बोलते हैं हम? किंग क्रैब बोलते हैं, किंग क्रैब। ठीक है, और काफ़ी टाइम हो गया है इस इंसेक्ट को, इसमें कोई चेंज नहीं आया है अब तक। ठीक है, बहुत ज़्यादा कई हज़ार साल हो गए हैं, कई सौ साल हो गए हैं इस इंसेक्ट में, किंग क्रैब के अंदर, इसमें अब तक कोई चेंज नहीं आया है। तो जो ये किंग क्रैब है इसके अंदर लगभग पिछले 190 मिलियन साल से, ठीक है, 190 मिलियन ईयर्स से इसमें कोई चेंज नहीं आया है। Past 190 million years it remains unchanged. ठीक है, ये कैसा है? अनचेंज्ड है, रिमेन्स अनचेंज, इसमें कोई चेंज नहीं आया है अभी, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम लिविंग फॉसिल बोलते हैं, ठीक है। इसलिए इसको क्या बोला जाता है, लिविंग फॉसिल बोला जाता है। पिछले 190 मिलियन ईयर्स से इसमें कोई चेंज नहीं आया है, ठीक। जबकि उस दौरान बहुत सारी स्पीसीज जो है वो नई बनी है, लेकिन इसमें कोई चेंज नहीं आया है। तो ये तो थे कुछ एग्जाम्पल, और बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो भी हम आगे जब हम इनका क्लासिफिकेशन करेंगे, जो क्लास वाइज पढ़ेंगे इसके एग्जाम्पल्स को। अब यहाँ इसके कुछ यूनिक फीचर्स जो हैं वो हम पढ़ते हैं कि आर्थ्रोपोड के यूनिक फीचर्स क्या हैं, ठीक है। तो आर्थ्रोपोड के यूनिक फीचर की अगर हम बात करें तो इसमें एक डिस्टिंक्ट हेड है जो अब तक नहीं था प्रॉपरली, वो अब यहाँ पर क्या आ गया है, डिस्टिंक्ट हेड आ गया है। इसके अलावा दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है इनका, जो यूनिक फीचर है इनका, ठीक है, वो है जॉइंटेड अपेंडेजेस, ठीक है, जॉइंटेड अपेंडेजेस। और इसी के बेस पे इनका नाम भी रखा गया है आर्थ्रोपोडा। तो ये तो इनका यूनिक फीचर है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट फीचर है। इसके अलावा वेल डेवलप्ड यहाँ एक्सोस्केलेटन है, ठीक है, वेल डेवलप्ड एक्सोस्केलेटन, ठीक है। एक्सोस्केलेटन जो है वो वेल डेवलप्ड है, काइटिन का बना है, काइटिनियस एक्सोस्केलेटन है इनके पास में, ठीक है। और फिर इनके पास और क्या आ गया है, नेक्स्ट स्टिप्ड मसल्स आ गए हैं, स्टिप्ड मसल्स आ गए हैं फॉर क्विक एक्शन के लिए, फॉर क्विक एक्शन। तो किसी भी कंडीशन में किसी भी एनिमी से या किसी ऐसी उससे बचने के लिए, ठीक है, ये क्विक एक्शन ले सकते हैं। और वो किसकी हेल्प से लेंगे, इन स्टिप्ड मसल्स की हेल्प से लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट इनके पास में क्या क्या है, कंपाउंड आईज आ गए हैं, कंपाउंड आईज आ गए हैं यहाँ पर। आर्थ्रोपोड के पास क्या है, कंपाउंड आईज है, सिंपल और कंपाउंड आईज यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा आर्थ्रोपोड जो हैं उनके पास एंडोक्राइन ग्लैंड्स और फेरोमोन्स हैं, ठीक है, एंडोक्राइन ग्लैंड्स और फेरोमोन्स।
ठीक है, ये अब तक किसी फाइलम में नहीं थे। अब तक जो फाइलम इससे पहले आए थे उनमें एंडोक्राइन ग्लैंड और फेरोमोन्स नहीं थे। ये फीचर भी आर्थ्रोपोड का यूनिक है क्योंकि अब इनके पास यहाँ एंडोक्राइन ग्लैंड और फेरोमोन्स हैं। ठीक है, बाकी एंडोक्राइन ग्लैंड तो आगे भी जब हम हायर मैमल्स को पढ़ें, एनिमल्स को पढ़ेंगे उसमें भी आएंगे। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर क्या बन गया है, हीमोसील आ गया है, हीमोसील। ठीक है, हीमोसील ये ब्लड फील्ड केविटी है, ये वो केविटी है जिसके अंदर ब्लड भरा हुआ है। लेकिन एनालिड यहाँ जो सर्कुलेटरी सिस्टम आर्थ्रोपोड के अंदर वो ओपन टाइप है, लेकिन इससे पहले जो फाइलम था एनालिडा उसमें जो सर्कुलेटरी सिस्टम था वो क्लोज था। ठीक है, लेकिन यहाँ पर कैसा हो गया है, ओपन टाइप हो गया है, और ओपन टाइप में ब्लड जो है वो हीमोसील के अंदर फिल्ड है। ठीक है, बॉडी सीलोम जो है या जो केविटी है बॉडी की उसमें ब्लड भरा हुआ है जिसको हम हीमोसील बोलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट जो फीचर होगा इनका वो है ग्रीन ग्लैंड्स और मालपीजन ट्यूब्यूल्स और कॉक्सल ग्लैंड एक्सक्रीशन के लिए हैं। ठीक है, ग्रीन ग्लैंड्स और मालपीजन ट्यूब्यूल्स, ठीक है, ग्रीन ग्लैंड्स और मालपीजन ट्यूब्यूल्स या कॉक्सल ग्लैंड और coxal gland, coxal glands for excretion. ये अब तक नहीं था, इससे पहले एक्सक्रीशन के लिए नेफ्रीडिया था एनालिड्स के अंदर, लेकिन अब यहाँ पर क्या आ गए हैं, ग्रीन ग्लैंड आ गए हैं या मालपीजन ट्यूब्यूल्स है कहीं पर, या कॉक्सल ग्लैंड्स जो है वो है एक्सक्रीशन के लिए। ठीक है, और रेस्पिरेशन के लिए यहाँ पर एनालि आर्थ्रोपोडा में रेस्पिरेशन के लिए क्या आ गए हैं, ट्रेकिया, ट्रेकिया आ गए हैं। ठीक है, ट्रेकिया के अलावा गिल्स हैं कहीं, ठीक है, बुक गिल्स हैं, बुक लंग्स हैं। ठीक है, ये रेस्पिरेशन के लिए आ गए हैं, फॉर रेस्पिरेशन, फॉर रेस्पिरेशन। तो एनालिड्स के पास में सॉरी आर्थ्रोपोड के पास रेस्पिरेशन के लिए trachea, gills, book gills, book lungs, ठीक है, ये प्रेजेंट हो गए, ऐसी स्ट्रक्चर आ गई है उनके पास। तो रेस्पिरेशन भी ये किसी भी अकॉर्डिंग टू हैबिटेट जो है उस हैबिटेट के अकॉर्डिंग इनके रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होंगे। तो ट्रैकिया तो जो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट है उसमें है, बुक गिल्स और गिल्स जो है वो एक्वेटिक हैबिटेट में है, बुक लंग्स है वो भी वो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में है। ठीक है, तो ये तो थे कुछ यूनिक फीचर, इससे पहले कुछ और प्रॉपर्टीज़ थी। अब हम नेक्स्ट जो टॉपिक होगा हमारा होगा क्लासिफिकेशन, वो पढ़ेंगे कि आर्थ्रोपोड को हमने किस बेस पे क्लासीफाई किया है।
तो अब हम यहाँ आर्थ्रोपोड का जो क्लासिफिकेशन है वो पढ़ते हैं बेटा। आर्थ्रोपोड का जो क्लासिफिकेशन है, तो आर्थ्रोपोड का, आर्थ्रोपोड को हमने बॉडी डिवीजन, प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सर्टेन अपेंडेजेस, ठीक है, उसके बेस पे सात क्लासेस में डिवाइड किया है, ठीक है। On the basis of body division and presence और absence of certain appendages phylum Arthropoda is divided into seven classes. Arthropod को हमने सात क्लासेज में डिवाइड कर दिया है, सात क्लासेज बना दी हैं उसकी, ठीक है। और हमें क्लास लेवल तक ही याद रखना है अभी, बाकी इन क्लासेज के ऑर्डर होंगे, ठीक है, और फर्दर डिवीजन होगा इनका, लेकिन हमें यहाँ सिर्फ क्लासेज क्लासेज के बारे में पढ़ना है। तो फर्स्ट क्लास जो है वो है ओनिकोफोरा। ओनिकोफोरा वो क्लास है जिसके अंदर ऑर्गेनिज्म कुछ टेरेस्ट्रियल हैं, कुछ प्रिमिटिव वॉर्म लाइक हैं, ठीक है, और अनसेगमेंटेड है, ठीक है। टेरेस्ट्रियल हैं, प्रिमिटिव वॉर्म लाइक हैं और अनसेगमेंटेड ऑर्गेनिजम्स हैं ओनिकोफोरा क्लास के अंदर, ठीक है। ओनिकोफोरा क्लास में सिंगल पेयर एंटीने होगा, आइज होंगे और जो जबड़ा होगा, ठीक है। एंटीने एक पेयर होगा और आइज भी होंगी। आइज जो यहाँ होती हैं वो कंपाउंड आइज होती हैं, ठीक है, और जबड़ा होगा, जो होगा। इसके अलावा यहाँ पर, अ, जो ओनिकोफोरा में जो ऑर्गेनिजम्स हैं अनजॉइंटेड क्लाउड लेग्स हैं, अनजॉइंटेड लेग्स हैं उनके पास में, और एंड जो, एंड जो है वहाँ पर नाखून हो जाते हैं, क्लाउड आ जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा पैर, जो लेग्स हैं वो काफ़ी हैं, न्यूमरस होंगे, ठीक है, थोड़ा सा, अम, लार्ज नज़र आएंगे, थोड़ा सा काफ़ी, अ, मस्कुलर से नज़र आएंगे वो, ठीक है। रेस्पिरेशन जो है वो ट्रेकिया से होगा यहाँ, ठीक है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो है वो नेफ्रीडिया या फिर एनेलिडा हो गए, ठीक है। तो क्लास ओनिकोफोरा में रेस्पिरेशन ट्रेकिया से होगा और जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो नेफ्रीडिया जैसे एनेलिडा के अंदर होते हैं वैसे होते हैं यहाँ, ठीक है। तो ये जो ओनिकोफोरा क्लास है इसमें जो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, वो एनेलिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच में कनेक्टिंग लिंक है, क्योंकि कुछ फीचर जो उनके वो एनेलिड्स की तरह होंगे। जैसे ये नेफ्रीडिया तो एनेलिड्स का फीचर है, लेकिन यहाँ पर आर्थ्रोपोड में जो ओनिकोफोरा क्लास है उसके अंदर भी ये मिलता है, ठीक। तो ये जो ऑर्गेनिज्म होंगे ओनिकोफोरा में वो आर्थ्रोपोड और एनालिड्स के अंदर कनेक्टिंग लिंक होंगे। उसमें एग्जांपल है जैसे पेरीपेटस। पेरीपेटस जो है वो आर्थ्रो एनालिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच में कनेक्टिंग लिंक है। इसको याद रखना है आपको कि connecting link between Annelida and Arthropoda, Peripatus, ठीक है।
इसके बाद ओनिकोफोरा क्लास के बाद दूसरी एक क्लास है क्रस्टेशिया। क्रस्टेशिया क्लास, ठीक है, मोस्टली इस क्लास में जो ऑर्गेनिज्म है वो मैराइन है, कुछ एक हैं जो फ्रेश वाटर के अंदर भी मिलते हैं, ठीक है। क्रस्टेशिया क्लास में जो आने वाले ऑर्गेनिज्म हैं उनको हम क्रस्टासीन्स बोलते हैं। ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं हम? क्रस्टासीन्स बोलते हैं, ठीक है। इनकी जो बॉडी है वो दो पार्ट में डिवाइड है, दो पार्ट, एक पार्ट है सिफेलोथोरेक्स और एक पार्ट है एब्डोमेन, ठीक है। क्रस्टेशियंस जो हैं उनकी बॉडी दो पार्ट में डिवाइडेड है, दो रीजन में डिवाइड है, और वो रीजन है सिफेलोथोरेक्स और एक रीजन है एब्डोमेन। सिफेलोथोरेक्स से मतलब हेड और प्लस थोरेक्स, मतलब यहाँ पर हेड जो है वो डिस्टिंक्ट नहीं है, अलग नज़र नहीं आता है। हेड और थोरेक्स मिलके ही एक रीजन बनाते हैं जिसको हम बोलते हैं सिफेलोथोरेक्स, ठीक है। और इसके बाद एक सेगमेंट, एक रीजन है एब्डोमेन। एक्सोस्केलेटन जो होगा इन क्रस्टेशियंस का वो कैल्सिफाइड होगा, कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो मिक्स होगा उनके अंदर, ठीक है। हेड जो है वहाँ पर दो पेयर एंटीने होंगे, head contains two pair of antennae, three pair of jaw and a pair of stalked compound eyes, ठीक है। तो यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर टू पेयर एंटीने हेड पे और थ्री पेयर जॉज जबड़े हैं और एक पेयर जो है वो स्टाक्ड कंपाउंड आइज है, ठीक है। एक पेयर आइज है, एक दो पेयर एंटीने हैं और थ्री पेयर जो हैं। जबड़े जो यहाँ होंगे उसमें वन पेयर मैंडिबल है और टू पेयर मैक्सिले होते हैं, ठीक है। माउथ पार्ट्स हैं ये, ये फूड को च्युइंग करने का काम करते हैं, उसे कट करने का काम करते हैं, ठीक है। और इसके बाद रेस्पिरेशन जो है यहाँ वो गिल से होगा और या तो फिर बॉडी सरफेस से होगा, ठीक है। एक्सक्रीशन जो है यहाँ ग्रीन ग्लैंड से होगा या फिर एंटीनरी ग्लैंड्स हैं उनसे होगा। डेवलपमेंट जो है वो इनडायरेक्ट है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है तो यहाँ लार्वा जो है उसकी फॉर्मेशन होगी, लार्वा बनेगा यहाँ पर, ठीक है। और लार्वा जो यहाँ होते हैं वो काफ़ी लार्वा होते हैं, जैसे नोप्लियस लार्वा का जो नाम है, एक का नाम है जैसे नोप्लियस, ठीक है, जोए, और भी कई तरह के लार्वा होते हैं, मेटान्यूक्लियस, ठीक है, मेटाजोए, मेगालोपा, कई तरह के लार्वे यहाँ प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर, ठीक है। तो अब याद रखना क्रस्टेशियंस मोस्टली मैराइन है, कुछ एक फ्रेश वाटर में भी हैं। बॉडी जो है दो पार्ट में डिवाइडेड है, सेफेलोथोरेक्स और हेड। एक्सोस्केलेटन कैल्सिफाइड है, हेड जो है उस पर दो पेयर एंटीने हैं, थ्री पेयर जो हैं और एक पेयर कंपाउंड आइज है। रेस्पिरेशन क्रस्टेशियंस के अंदर गिल से होते हैं क्योंकि ये एक्वेटिक हैं मोस्टली, और एक्वेटिक है तो यहाँ रेस्पिरेशन गिल से होगा या फिर कहीं बॉडी सरफेस जो है उससे भी होता है। एक्सक्रीशन के लिए यहाँ ग्रीन ग्लैंड है और एंटीनरी ग्लैंड्स होती है।
ठीक है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, लार्वा बनते हैं जैसे न्यूक्लियस और जो ये मेटान्यूक्लियस और भी एक लार्वा होता है, तो कई टाइप के लार्वा यहाँ पर बनते हैं। ठीक है, इसमें एग्जांपल जैसे पैलियमोन, प्राण बोलते हैं हिंदी में, इसको झींगा बोलते हैं। ठीक है, एस्ट्रेकस, क्रेफिस, ये साइंटिफिक के जीनस हैं, ये पैलियमोन, ये सब क्या हैं, जीनस हैं। ये कुछ कॉमन नेम जो हैं इनके वो भी हैं। पैलिनूरस, लॉबस्टर बोलते हैं, ठीक है, कैंसर, क्रैब बोलते हैं, केकड़ा जो होता है, ल्यूसीफर, श्रिम्प होता है, यूपेगरस, हर्मिट क्रैब होता है, एनिस्कस, वुड लाउस होता है, जो लकड़ियों के अंदर छेद करने वाला जो होता है, लकड़ियों का वो पाउडर सा बना देता है, जो दरवाजे खिड़कियाँ जो काफ़ी पुरानी हो जाती हैं, टेबल बेंचेज जो हैं, तो उनके अंदर ये उनका पूरा पाउडर सा बना देता है, उसको बोलता है वुड लाउस। टेरेस्ट्रियल फॉर्म है लेकिन ये इसकी, ठीक है, क्रस्टेशिया की ये कैसी है, टेरेस्ट्रियल फॉर्म है। ऐसे ही डेफनिया वाटर फ्लियर है, वाटर फ्लिया है, साइक्लोप्स है, बार्नेकल है, तो बहुत सारी स्पीसीज जो हैं इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। बहुत सारे अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिज्म हैं क्रस्टेशिया क्लास के अंदर। ठीक है, तो ये सब ऑर्गेनिज्म के नाम हैं, उनके कॉमन नेम है कुछ एक। ठीक है, और इसके बाद नेक्स्ट जो क्लास होगी हमारी वो होगी चिलोपोडा। तो चिलोपोडा जो क्लास है उसमें बॉडी जो है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है। ठीक है, हेड और ट्रंक। यहाँ हेड जो है उसके पास हेड पे वन पेयर एंटीने होंगे, ओसिलाई होंगे, आई होंगी एक तरह से ये, ठीक है, और माउथ पार्ट्स होंगे यहाँ। ठीक है, ओसिलाई जो है वो आइज़ की तरह ही होती है, कंपाउंड आइज़ तो नहीं है एक्चुअल में, लेकिन ये लाइट को डिटेक्ट करेंगे। कंपाउंड आई तो नहीं है एक्चुअल में, लेकिन ये क्या करते हैं, लाइट को डिटेक्ट कर लेते हैं, ओसिलाई बोलते हैं इसको। ठीक है, इसी तरह से जो ट्रंक होगा उस ट्रंक पे हर सेगमेंट पे एक पेयर जॉइंटेड लेग्स होंगे। ठीक है, एक पेयर जॉइंटेड लेग्स होंगे चिलोपोडा क्लास में जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके पास। ठीक है, फर्स्ट पेयर जो लेग है वो मॉडिफाइड हो जाता है पॉइजनस क्लास के अंदर। ठीक है, पॉइजनस जहरीले नाखून से बन जाते हैं फर्स्ट पेयर लेग्स के मॉडिफाई होकर। तो first pair of legs are modified into poisonous claws. ठीक है, और इस चिलोपोडा क्लास में जो ऑर्गेनिज्म आते हैं वहाँ रेस्पिरेशन किससे होता है, ट्रैकिया से होता है। ठीक है, एक्सक्रीशन जो है वो मालपीजियन ट्यूब्यूल से होता है, और डेवलपमेंट यहाँ पर डायरेक्ट है। एक्सोस्केलेटन जो है वो अनकैल्सिफाइड है यहाँ पर। ठीक है, एक्सोस्केलेटन कैसा है, अनकैल्सिफाइड है। और इस क्लास में चिलोपोडा में जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम्पल हमारे पास है, जैसे एग्जाम्पल है स्कोलोपेंड्रा, स्कोलोपेंड्रा।
ठीक है, स्कोलोपेंड्रा या फिर हम इसको बोलते हैं centipede, the centipede, the centipede, ठीक है, हिंदी में जिसको हम क्या बोलते हैं, कान खजूरा बोलते हैं, ठीक है। और ये स्कोलोपेंड्रा जो है वो कहीं पुराने जो कहीं पर पत्थर पड़े हों, ठीक है, नीचे थोड़ा सा नमी वाली जगह पे पत्तों के नीचे, या पत्थर कहीं पर पड़े हैं, ब्रिक्स कहीं पर लगी, ईंटें कहीं पर लगी हैं, तो वो इनके अंदर ये छुप के रहते हैं, थोड़ा सा नमी वाली जगह पर रहते हैं, ठीक है। ये पूरी बॉडी जो है, ये सेगमेंटेड बॉडी आपको नज़र आ रही है, काफ़ी सारे छोटे-छोटे सेगमेंट्स हैं इसके अंदर। ये स्कोलोपेंड्रा कान खजूरा होता है। ये पीछे की साइड में ये लास्ट जो है उसमें पार्ट इलोंगेटेड पार्ट है, ये यहाँ भी नाखून की तरह से नज़र आते हैं, क्लास है यहाँ, लेकिन जो पॉइजनस क्लास है वो यहाँ पर है। ये जो दो फर्स्ट जो सेगमेंट होगा उस पर ये मॉडिफाई लेग्स जो मॉडिफाई हो गए और क्या बन गए, पॉइजनस क्लास बन गए, ठीक है। और ये पीछे क्या है, एंटीने होते हैं इसमें, ठीक है। और ये सब क्या है, छोटे छोटे उसमें लेग्स होते हैं, ये सब हैं सेगमेंट उसके। ये डॉट जो आपको नजर आ रही है ये क्या है, ओसिलाई, और ये, ये क्या है, हेड हो गया है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक स्कोलोपेंड्रा का डायग्राम है जिसमें उसके कुछ पार्ट्स आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक। तो और नेक्स्ट जो क्लास होगी वो होगी हमारी डिप्लोपोडा। डिप्लोपोडा में जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी बॉडी जो है वो डिफरेंट डिफरेंशिएटेड है थ्री पार्ट्स के अंदर, जिसमें हेड हो गया है, थोरैक्स बन गया है और क्या हो गया है, एब्डोमेन हो गया है। अब तक यहाँ पर जो चिलोपोडा जो क्लास थी वहाँ पर ट्रंक और जो हेड था वही थे, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया, अब तीन पार्ट हो गए हैं बॉडी के, तीन रीजन हो गए हैं, एक हेड हो गया है, एक थोरैक्स हो गया है और एक एब्डोमेन हो गया है यहाँ पर, ठीक है। और हेड जो है उस पर सिंगल पेयर एंटीने होंगे, एक्सोस्केलेटन जो है वो कैल्सिफाइड है, ठीक है, डिप्लोपोडा में। और एवरी जो बॉडी का सेगमेंट है यहाँ पर, ठीक है, उसमें दो पेयर लेग्स हैं, इसलिए इसको क्या बोला है, डिप्लोडाई, ठीक है। डिप्लोपोडा किससे ले गया है, डाई वर्ड से, मतलब टू, और पोडा मीन्स क्या होगा, फुट। तो एक जो सेगमेंट होगा उस पर दो पेयर लेग्स होंगे, ठीक है। रेस्पिरेशन यहाँ पर ट्रेकिया से होगा, एक्सक्रीशन जो है वो मालपीजियन ट्यूब्यूल से होगा, डेवलपमेंट कैसा है, डायरेक्ट है। ये कुछ जनरल करेक्टर्स हैं इनके, ठीक है। और एग्जाम्पल जो यहाँ पर है वो है जुलूस द मिलीपेड। और ये मिलीपेड या जो जुलूस जो है वो बरसात के मौसम में ही हमें देखने को मिलता है, ठीक है। वैसे ही अंडरग्राउंड रहता है, लेकिन बरसात के टाइम पे ही ये ज़मीन से बाहर निकलते हैं, तभी हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है।
और कॉमन से हैं, काफ़ी देखे होंगे आपने बरसात के मौसम में इनको काफ़ी बार। तो ये था डिप्लोपोडा, जिसमें बॉडी हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में डिवाइड है। सिंगल पेयर एंटीने हेड पे, एक्सोस्केलेटन कैल्सिफाइड है और दो हर सेगमेंट पे दो पेयर लेग्स हैं, इसलिए इनको डिप्लोपोडा बोला गया है। रेस्पिरेशन जो है वो ट्रेकिया से होता है और एक्सक्रीशन जो है वो मालपीजियन ट्यूबुल से होता है। एग्जाम्पल है डिप्लोपोडा क्लास का जुलूस द मिलीपिड, मतलब मिलियंस ऑफ फिट, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्लास आती है वो आती है हमारी अरेक्निडा क्लास, ठीक है। अरेक्निडा क्लास जो है उसमें बॉडी दो ही पार्ट में डिवाइड है और वो है एक सिफेलोथोरेक्स और एक पार्ट जो है वो है एब्डोमेन, ठीक है। हेड जो है यहाँ डिस्टिंक्ट नहीं है, अलग से नहीं है, क्योंकि सिफेलोथोरेक्स जिसमें हेड और थोरेक्स मिलके एक सेगमेंट बन जाता है। एंटीने यहाँ पर आपको नहीं मिलेंगे, एब्सेंट होंगे इनके पास, तो ये इनका करेक्टरिस्टिक फीचर है। अरेक्निडा में एंटीने नहीं होते हैं। देखिए कहीं पर भी एंटीने नहीं है, एंटीने की जगह यहाँ पर और स्ट्रक्चर्स मिलते हैं। ये पैडी पेल्प है ये, और ये चेलीसेरी है, ठीक है, कैलीसेरी है। और रेस्पिरेशन जो है अरेक्निडा में वो बुक लंग से होता है या फिर ट्रेकिया से होता है या कहीं पर दोनों पे मिलते हैं, ठीक है। एक्सक्रीशन जो है यहाँ मालपीजियन ट्यूब्यूल से होता है या फिर कोक्सल ग्लैंड है, या दोनों ही प्रेजेंट होते हैं, मालपीजियन ट्यूब्यूल भी और कोक्सल ग्लैंड भी। डेवलपमेंट यहाँ डायरेक्ट होगा और कुछ जो ऑर्गेनिज्म है वो यहाँ कैनिबलिज्म भी शो करते हैं, मतलब रिप्रोडक्शन के बाद ये अपने पार्टनर को ही किल करके खा जाते हैं, उसको किल कर देते हैं, ठीक है, किल करके खुद उसको खा जाते हैं। ऐसा कॉमन देखने को मिलता है स्कॉर्पियन के अंदर। स्कॉर्पियन में ये कॉमनली देखने को मिलता है कि फीमेल जो है वो अपने मेल पार्टनर को रिप्रोडक्शन के बाद, सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद किल करके उसे खा जाती है, ठीक है। और ऐसा ही कुछ स्पाइडर जो हैं इनके अंदर भी देखने में मिलता है, ठीक है। तो ये था क्लास अरेक्निडा। अरेक्निडा क्लास में स्कॉर्पियन, बिच्छू, स्पाइडर जो हैं वो हैं, टिक्स हैं और माइट हैं। टिक्स जो हैं ये भैंसों, जो गाय भैंसें जो होती हैं इनके ऊपर इंसेक्ट मिलते हैं, एक्टोपैरासाइट हैं, ठीक है। माइट जो हैं वो भी, ठीक है, टिक्स और माइट्स, ठीक है। ये एक स्पाइडर का डायग्राम है ऐसे, इसमें ये आपको ये जो है रीज़न है ये कौन सा है, उसका सिफेलोथोरेक्स है, और ये जो रीज़न है वो एब्डोमन है, ठीक है। ये कितने पेयर लेग्स हैं इनके पास में, टू पेयर, कितने पेयर लेग्स हो गए? दो पेयर इधर है, दो पेयर इधर है, ठीक है। ये लेग्स का इनका नंबर हो गया है, ठीक है। तो एक पेयर, दो पेयर, तीन pair, four pair, four pair legs हैं यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, इसके बाद ये स्ट्रक्चर होगी स्पाइडर के अंदर आगे, जिसको हम पेडिपल्प बोलेंगे, और एक ये स्ट्रक्चर होगी यहाँ जिसको हम कैलिसर बोलेंगे। ये जो इंसेक्ट है या जो दूसरे जो इनका फूड है उसको होल्ड करने के लिए, उसको ग्रास्प करने का काम करते हैं ये, ठीक है। तो ये डायग्राम है वो स्पाइडर का है, अरेक्निडा क्लास के अंदर, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट क्लास है हमारी मेरोस्टोमेटा। मेरोस्टोमेटा में जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी बॉडी भी ऐसे ही सिफेलोथोरेक्स और एब्डोमन जो है उसमें डिवाइडेड है। एंटीने यहाँ पर भी नहीं होते हैं। लेग्स जो हैं वो फाइव पेयर होती हैं। रेस्पिरेशन जो यहाँ पर है वो बुक गिल से होता है, क्योंकि एक्वेटिक है इसलिए बुक गिल से हो रहा है यहाँ। एक्सक्रीशन जो है वो कोक्जल ग्लैंड से होगा और डेवलपमेंट जो है इनका इनडायरेक्ट है, ठीक है। और इस क्लास में जो ऑर्गेनिज्म है वो है लिमुलस। लिमुलस या जिसको हम बोलते हैं किंग क्रैब, ठीक है, लिमुलस या किंग क्रैब। तो ये एक किंग क्रैब का डायग्राम है जिसमें उसके कई सारे पार्ट्स जो हमें नज़र आते हैं। ये एब्डोमेन पार्ट है, ये लेटरल रिज है, ये मीडियन रिज है, ये सिफेलोथोरेक्स है, ये मीडियन आई है, ये लेटरल आईज हैं यहाँ, ठीक है। ये टेल्सन एक टेल की तरह से पार्ट नज़र आता है और ये जो है वो मूवेबल स्पाइंस होते हैं इसके, ठीक है। तो ये एक किंग क्रैब का डायग्राम हो गया। और किंग क्रैब लिमुलस जिसको हम लिविंग फॉसिल भी बोलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा लास्ट जो क्लास है वो क्लास है इंसेक्टा, या इसको बोलते हैं हम हेक्सापोडा। क्लास इंसेक्टा सबसे बड़ी क्लास है आर्थ्रोपोडा की ही नहीं जब बल्कि पूरे होल एनिमल किंगडम की ये लार्जेस्ट क्लास है। आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ी क्लास है, सिर्फ आर्ट सॉरी इंसेक्टा जो है वो सबसे बड़ी क्लास है। आर्थ्रोपोडा फाइलम की ही नहीं बल्कि पूरे एनिमल किंगडम में सबसे बड़ी क्लास है वो है इंसेक्टा। बॉडी जो है वो तीन रीजन्स में डिवाइडेड है, एक रीजन हेड है, थोरैक्स है और एब्डोमेन है। मतलब बॉडी में यहाँ तीन पार्ट्स आते हैं। जैसे यहाँ पर ये जो हिस्सा है ये कौन सा है, हेड है। ये जो पार्ट आ गया ये कौन सा आ गया, थोरैक्स आ गया। और ये जो नीचे का जो ये रीजन आ गया ये हो गया एब्डोमेन यहाँ पर, ठीक है। विंग्स मिलेंगे और मैक्सिमम थ्री पेयर विंग्स मिल सकते हैं, ठीक है। ज़्यादातर दो पेयर विंग्स होंगे, ये जैसे फोर विंग्स और हाइंड विंग्स हैं, ठीक है, four wings and hind wings, ठीक। और हेड जो है उस पर एक पेयर एंटीने होंगे और कंपाउंड आइज होंगी और माउथ पार्ट्स होंगे वहाँ पर, ठीक है। थोरैक्स जो है उसको हम तीन सेगमेंट में डिवाइड कर देते हैं, प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स और एक होता है मेटाथोरैक्स। प्रोथोरैक्स वो है जो हेड के साथ कनेक्ट होगा, ठीक है। मेटाथोरैक्स वो है जो पीछे एब्डोमेन के साथ कनेक्ट होगा और इन दोनों के बीच का जो रीजन रहेगा उसे हम बोलेंगे मीजोथोरैक्स, ठीक है। हर थोरैक्स के जो सेगमेंट हैं उनसे एक लेग्स जो हैं वो अराइज होंगे, इसलिए यहाँ पर कितनी पेयर लेग्स हो गए हैं, थ्री पेयर लेग्स हो गए हैं, ठीक है। इनके अंदर थ्री पेयर लेग्स होंगे और हर एक जो थोरैक्स का सेगमेंट है उससे एक पेयर लेग जो है वो निकलेगी। टू पेयर विंग्स हैं, फोर विंग्स और हाइंड विंग्स जो है वो होते हैं, ठीक है। एब्डोमेन जो है वो इलेवन सेगमेंट से बना है। एब्डोमेन के अंदर जनरली इलेवन सेगमेंट होते हैं। रेस्पिरेशन जो है वो ट्रेकिया से होता है यहाँ, एक्सक्रीशन जो है वो मालपीजियन ट्यूब्यूल से होता है और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पर क्या है, यूरिक एसिड है, ठीक है। क्योंकि टेरेस्ट्रियल फॉर्म है इनकी और इनको वाटर को कंजर्व करके रखना है, इसलिए ये यूरिक एसिड जो है उसको एक्सक्रीट करता है। डेवलपमेंट जो है वो डायरेक्ट है या फिर इनडायरेक्ट भी होता है, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे हैं जो पार्थेनोजेनेसिस शो करते हैं। पार्थेनोजेनेसिस जिसका भी हम बात कर रहे थे, development of organism directly from egg without fertilization. तो ये कुछ एक डायग्राम है, जैसे ये लेडी बर्ड बीटल है, ये कॉमनली आपने देखी होगी। ऊपर ये इसके जो ब्लैक सॉरी ये येलो या रेड जो है वो हार्ड कवरिंग होगी, उसके ऊपर ब्लैक ब्लैक जो स्पॉट्स हैं वो नज़र आते हैं, ठीक है। ये इसमें लेग्स हैं, ठीक है। और लेग्स जो हमने बोले हैं वो कितने होते हैं यहाँ, थ्री पेयर होते हैं, ठीक है, ऐसे। और ये जो होंगे आगे एंटीने होंगे उसमें, ठीक है। तो इस इंसेक्टा क्लास में बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स हैं, बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं। और क्लास इंसेक्टा की जो स्टडी है उसको हम क्या बोलते हैं, एंटोमोलॉजी बोलते हैं। The study of class Insecta is known as entomology. और एंट इंसेक्टा से इस क्लास से जो पोलिनेशन होता है उसको हम बोलते हैं एंटोमोफिली, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे सिल्वर फिश है, praying mantis, moth, beetle, silk moth, termites, honey bee, wasp, mosquito, locust, grasshopper, dragon fly, bed bug, human louse, rat flea, butterfly, cockroach, बहुत सारे एनी ऑर्गेनिज्म जो है, आर्थ्रोपोड जो हैं वो हैं। तो ये सारे सिल्वर फिश, वास्प, ये सब किसमें आते हैं, क्लास इंसेक्टा के अंदर आते हैं। मतलब ये कुछ कॉमन ऑर्गेनिज्म जो हैं जो हमारे देखे हुए भी हैं मोस्टली, इनके बारे में हमने सुना हुआ भी है, वो उनके नाम है, ठीक है। तो ये था आपका आर्थ्रोपोडा क्लास का क्लासिफिकेशन, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट फाइलम मोलस्का जो है उसको स्टार्ट करेंगे। इससे पहले एक बेटा और होता है ट्राइलोबाइट, एक और ऑर्गनी फाइलम था यहाँ पर, क्लास थी यहाँ पर, जिसमें ट्राइलोबाइट ये ऑर्गेनिज्म था, आर्थ्रोपोड था, लेकिन अब ये क्या हो गया है, एक्सटिंक्ट हो गया है, एक्सटिंक्ट हो गया है, ख़त्म हो गया है। अब इसके सिर्फ फॉसिल मिलते हैं, ट्राइलोबाइट, ठीक है, एक्सटिंक्ट हो चुका है और इसके फॉसिल्स हमें मिलते हैं अब स्टडी करने के लिए। काफ़ी पुराना जो आर्थ्रोपोड है वो सबसे एंशिएंट जो आर्थ्रोपोड है वो है ये ट्राइलोबाइट, ठीक है।